After Covid cyclone India bracing up for locust plague. Covid nineteen आया, लॉकडाउन हुआ, लॉकडाउन के अंदर हमने साइक्लोन को भी देखा, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा जैसे स्टेट्स में तबाही मचाई। उसके बाद इंडिया में राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा में तबाही मचाने के लिए एक और चीज़ आ चुकी है, DESERT LOCUST. DESERT LOCUST एक प्लेग है, एक ग्रास होपर जैसे दिखने वाली स्पीशीज़ है। देखिए आप देख रहे होंगे आसमान बिल्कुल ग्रीन ग्रीन जैसा हो गया, ये बीच में स्पॉट्स दिख रहे हैं, स्पॉट्स नहीं है दोस्तों, ग्रास हॉपर जैसी एक प्रजाति है, लोकस्ट जिसे कहते हैं, लोकस्ट, DESERT LOCUST हैं ये। ये पाकिस्तान से उड़कर इंडिया में आए हैं, ऐसी न्यूज़ में आप सुन रहे होंगे, लेकिन ऐसा सच नहीं है। ये आए हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका से। चलिए मैं आपको ले चलता हूँ मैप में। तो दोस्तों ये है हमारा प्यारा भारत, इंडिया, और यहाँ से मैं जाता हूँ वेस्ट की तरफ और यहाँ पे आपको मिलता है इथोपिया, सोमालिया और केन्या। ये जो एरिया है इसे कहते हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका, एक पेनिनसुला है। उसके बाद यहाँ से ये आया सऊदी अरब में, ईरान में, और उसके बाद एंट्री लेता है पाकिस्तान, बलूचिस्तान से और इंडिया में पहुँच जाता है। अब यहाँ पे बात आती है राजस्थान के एरिया पे इसने बहुत अफेक्ट किया है। पहले नागौर ज़िले से लेकर यहाँ पे आया था, उसके बाद जयपुर तक पहुँचा, जयपुर के रेजिडेंशियल इलाके में भी गया, और अब चेतावनी जारी कर चुकी है उत्तर प्रदेश सरकार। वहाँ के डीएम, सारे डीएम बिल्कुल हाई अलर्ट पर हैं क्योंकि इससे लड़ना है। और इतना महत्वपूर्ण क्यों जाता है इसे मैं अब अपनी एनालिसिस में बताता हूँ आपको, आगे देखते रहिए। As per the Food and Agriculture Organisation F A O, इसको नाम याद रख लीजिएगा, F A O independent international body है यूनाइटेड नेशंस के under. Hopper bands of the desert locust are maturing. पहले क्या करते हैं, साउथ वेस्टर्न ईरान पे तो ये मैच्योर हो रहे हैं, बड़े हो रहे हैं, वहाँ पे पैदा हो गए हैं। अब पैदा होने के बाद ये क्या मैंने आपको बताया ना, पैदा होते रहते हैं बीच में, तो पैदा हो गए साउथ वेस्टर्न ईरान के, मतलब ईरान है ना पाकिस्तान के बगल में, वेस्ट साइड में ईरान है, देखा होगा आपने मैप में, वहाँ पर पैदा हो रहे हैं। और वहाँ पर अभी जो पाकिस्तान वाले इलाके हैं से आए हैं इंडिया में, वो करीबन आप मान लीजिए दो से तीन किलोमीटर स्क्वायर के एरिया में इतने सारे, दो से तीन किलोमीटर स्क्वायर वाले एरिया में इतने सारे DESERT LOCUST आ रखे हैं। और जब हम DESERT LOCUST के ग्रुप की बात करते हैं तो इसे स्वैम्स कहते हैं। क्या कहते हैं? स्वैम्स, ठीक है ना, याद रख लीजिएगा। तो ये बहुत मुश्किल स्थिति होगी, वहाँ से आने वाले, वहाँ से वो लोग प्रिपेयर हो रहे हैं, एक तो ईरान से प्रिपेयर हो रहे हैं, यहाँ पे आ चुके हैं, यानी आने वाली ये भीड़ और भी ज़्यादा बड़ी आने वाली है भीड़ इंडिया के अंदर आने वाले टाइम में। इसके लिए हमें पाकिस्तान का सपोर्ट चाहिए होगा, लेकिन पाकिस्तान इतना भी एग्रेसिव दिखाई नहीं दे रहा इंडिया की तरफ की वो अभी सपोर्ट किया, अभी उसका रिस्पॉन्स अभी ऐसा कुछ आया नहीं है इसके लिए। लेकिन हमेशा देखा गया है कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में काफ़ी नेगोशिएशंस होती हैं। यहाँ पे लिखा है देखिए, India has established mechanism with Pakistan for the cooperation in locust control. इसमें सिक्स, छः से सात मीटिंग होती रहती है, जैसे कि एडवाइजर्स की, उसके बाद जून जुलाई में ऐसे ये यहाँ पे एक्सचेंज करते रहते हैं रिपोर्ट्स की आपके एरिया में क्या सिचुएशन चल रही है इन सब की। पहली बात कि होते रहता है जून जुलाई में एक आम बात है, लेकिन ये छोटे स्केल में होता था और छब्बीस साल बाद ऐसा कोई बड़ा स्केल का आप देख पा रहे होंगे लोकस्ट का। वीडियोज़ में आपने देखा होगा, अभी वीडियोज़ साइड में चल रहे होंगे। तो वही है कि दोस्तों कितना मुश्किल स्थिति है। अब एग्रीकल्चर फ़ूड सिक्योरिटी को लेकर एक बहुत मुश्किल स्थिति आ चुकी है। वैसे तो हमारे मिनिस्टर्स कह रहे हैं कि हमारे पास फ़ूड एंड एग्रीकल्चर मिनिस्टर कह रहे हैं कि डेढ़ साल का हमारे पास आराम से हम देश को खिला सकते हैं। लेकिन ये बीमारी क्या करती है, मतलब एक तरीके से जो बीमारी है, कीड़ों मकोड़ों की जो बीमारी है DESERT LOCUST की, वो करती क्या है कि वो पैंतीस हज़ार लोगों का खाना एक दिन का, एक, एक दिन के अंदर पैंतीस हज़ार लोगों का खाना जो है खा लेती है, चट बिल्कुल यमी करके बिल्कुल निपटा जाती है। मतलब एक स्क्वायर किलोमीटर में फैलेंगे, मतलब एक स्क्वायर किलोमीटर मान लीजिए एक किलोमीटर इंटू एक किलोमीटर, और उसके अंदर जितने भी कीड़े आएँगे ना वो सारे पैंतीस हज़ार लोगों का खाना खा लेंगे एक ही दिन में। ये है बात, ये इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर है। इसको लेकर वैसे तो फरवरी से शुरू है, साउथ जो हॉर्न ऑफ अफ्रीका है वहाँ से सोमालिया, इथोपिया से स्टार्ट हो गया था, तो फरवरी से ही आ गई थी रिपोर्ट्स की, और इंडिया में तो पता चल गया था कि आने वाला है इसके लिए। और ज़्यादा मुश्किल क्यों हुआ है दोस्तों इस बार, क्योंकि देखिए इसका मेन रीज़न है क्लाइमेट चेंज। क्लाइमेट चेंज क्या हो रहा है कि जो हमारा इंडियन ओशन है, मैं आपको मैप में समझा देता हूँ। तो दोस्तों ये है इंडियन ओशन, और Indian Ocean due to climate change यहाँ पे बहुत ज़्यादा हीट हो जाती है, जिसकी वजह से यहाँ पे साइक्लोन्स बहुत ज़्यादा हिट करते हैं। जैसे कि बहुत ज़्यादा हीट हो जाती है तो साइक्लोन्स बनने लग जाते हैं और वो हिट करते हैं इस, इसके यहाँ पे ईस्टर्न कोस्ट में। और ये यहाँ पे जो है पनपने का जो सबसे सही मौका मिलता है इन्हें ब्रीडिंग करने का, वो यही होता है कि बारिश होती है तो ये पनपते ज़्यादा है, पनपने का जो रेट है बहुत ज़्यादा। और रिसेंट ईयर्स में देखा गया कि क्लाइमेट चेंज की वजह से ग्लोबल वार्मिंग ज़्यादा हो रही है और इसकी वजह से पनप ज़्यादा रहे हैं लोग। तो यही एक इंपॉर्टेंट रीज़न बन जाता है कि इनकी जो तादाद है वो बढ़ चुकी है, लार्ज स्केल में अटैक हो रहा है। पहली बार नहीं हो रहा, होता पिछली बार भी था, लेकिन इस बार इसलिए हो रहा है क्योंकि ज़्यादा पनप रहे हैं और ज़्यादा स्केल पे हैं ये लोग। अब इसका रीज़न यही है कि अब इसका जो एक रिज़ल्ट आना चाहिए, एक जो हम कहें कि इसका अब रिज़ल्ट क्या हो सकता है कि आने वाले टाइम में हम क्या सिचुएशन देख सकते हैं। सिचुएशन ये हो सकती है कि यूपी में तक इसे अगर कंट्रोल कर लिया जाए, यूपी, मध्य प्रदेश और कुछ यहाँ पर पंजाब, हरियाणा तक इसे अगर कंट्रोल किया जाए तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और काफ़ी काबिल तारीफ बात हो जाएगी इंडिया के लिए। लेकिन अभी देखा जाता है कैसी इसकी न्यूज़ है, न्यूज़ इन ट्रांजिशन है, क्योंकि न्यूज़ आती रहेंगी इसकी। तो आपने इस एनालिसिस को देखा, ये बहुत अच्छा लगा मुझे। पहली बात एक और बता देता हूँ, जैसे DESERT LOCUST है, बहुत तरीके के लोकस्ट होते हैं, लेकिन DESERT LOCUST जो है बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होता है क्योंकि ये ज़्यादा क्रॉप्स खाता है। वैसे तो ह्यूमंस को ये ज़्यादा परेशान नहीं करते, लेकिन कभी अगर इनको कुछ मिले ना तो ये जैसे पेड़ को भी खा जाते हैं। जैसे अभी वीडियो में देखा होगा आपने, जयपुर के अंदर रेजिडेंशियल कॉलोनी के अंदर को मिला नहीं कुछ खाने के लिए, तो इन्होंने पेड़ को भी खा लिया। वाह भाई वाह। तो यही है दिक्कत थोड़ा बहुत है अभी कोरोना वायरस के टाइम पे। अब जैसे हम बाहर नहीं निकल पा रहे हैं तो काफ़ी चीज़ें ऐसी हो जाती हैं कि हम मैनेज कैसे करें इन सब चीज़ों को, पेस्टिसाइड्स कहाँ से, वही है फार्मर्स के लिए। एग्रीकल्चर कंट्री है इंडिया, पाकिस्तान, तो हम देखते हैं कि पाकिस्तान और इंडिया कहीं ना कहीं एक दूसरे को सपोर्ट करें, लेकिन पाकिस्तान एज अ कंट्री शायद से चाइना उसकी बहुत मदद कर रहा है, तो इंडिया की तरफ मेरे हिसाब से ज़्यादातर अपना रुख नहीं मोड़ रहा। क्योंकि देखिए अभी आपने सार्क समिट हुआ था तो सब कंट्रीज़ के जो है प्राइम मिनिस्टर्स और लीडर्स आ रखे थे समिट को अटेंड करने के लिए। लेकिन पाकिस्तान एक ऐसी कंट्री थी जिन्होंने अपने प्राइम मिनिस्टर को नहीं भेजा, उनके सेक्रेटरी आए वहाँ पे, उनके एडवाइज़र आए, तो वो उन्होंने अटेंड किया था। तो हम देख सकते हैं कि जो रिलेशन है पाकिस्तान चाइना के बीच में ज़्यादा इंप्रूव हो रहे हैं और इंडिया की तरफ जो झुकाव है इस मौसम में भी कि जहाँ पिछले साल तक वो हमारा साथ दिया करता था इन सब चीज़ों को एक्सचेंज करने में कि क्या रिपोर्ट चल रही है वहाँ यहाँ पे, तो वो एक मुश्किल लग रहा है। आ, दूसरी बात यहाँ पे कंट्रोल कैसे होंगे यही बता देता हूँ आपको। तो वे आउट क्या है कि रिजल्ट क्या आना चाहिए, या फिर हम एक तरीके से माने कि अब हमारे पास सोल्यूशंस क्या हैं। सोल्यूशंस आराम से पेस्टिसाइड हम छिड़क सकते हैं और जो इंडिया की वेल्ड ऑयल मैकेनिज्म है इसको लोकस्ट को डील करने के लिए W L W O locust warning organisation, यहाँ पे देख रहा होगा आपको locust warning organisation under the agriculture minister के अंदर आती है ये। और वहाँ पे काफ़ी ऐसी चीज़ों को ध्यान रखते हुए जैसे सिविल एरियल बारिश की जा सकती है पेस्टिसाइड्स की, और उसके बाद जो आ, हमारा मौसम विभाग है उसके हिसाब से भी हम देख सकते हैं कि सेटेलाइट्स की हिसाब से हम देख सकते हैं कि क्या इसकी अभी मूवमेंट हो रही है इन सब चीज़ों की। तो this is all the end of the analysis. Solutions मैंने आपको बता दिए और काफ़ी कुछ आपको जानने को मिला होगा कि लोकस्ट होते क्या हैं, इन सब चीज़ों से हमें वैसे हमें कुछ खतरा नहीं है इन सब चीज़ों से, लेकिन हमारी CROPS को खतरा है, तो इस वजह से हम देखेंगे कि आने वाले टाइम में कितना कुछ इसके अंदर हो सकता है। तो बने रहिए हमारे साथ इसी अपडेट के साथ। अलविदा लेता हूँ। Thank you and have a nice day ahead. Share करिएगा दोस्तों, सब्सक्राइब तो आप कर ही चुके होंगे, अगर नहीं किया तो कर लेना, और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ऐसी लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए। Thank you.